हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? मैं हूं एक छोटा सा नन्ना मुन्ना शार्क और ये है वो शार्क है जिससे मैं शादी करना चाहता हूं। तो आज अभी हम जाने वाले हैं उससे शादी करने। मैं आ गया, मैं आ गया तुमसे शादी करने।
सुनो सुनो सुनो, मुझे पता है तुम सब के सब मुझसे शादी करना चाहते हो। मैं इतनी ज्यादा क्यूट जो हूँ, पर मैं तुम सबसे शादी नहीं कर सकती, इसलिए मैंने सोचा है मैं शादी करूंगी तो सिर्फ दुनिया की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट शार्क से। तो तुम में से जो भी सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट शार्क बन के दिखाएगा, मैं उससे शादी करूंगी।
अरे मुझे देखो, मुझे देखो, मैं सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट शार्क हूँ, मुझसे शादी कर लो।
क्या तुम सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट हो? अभी दो मिनट पहले तक तो मुझे पता भी नहीं था कि तुम एक शार्क हो। मुझे लगा तुम एक मच्छर हो। तुम तो बहुत ही ज्यादा छोटे हो।
क्या मैं छोटा हूँ?
हाँ, तुम बहुत ही छोटे, कमजोर और बिना पावर वाले शार्क हो। मैं तुमसे शादी नहीं करने वाली। अगर तुमको मुझसे शादी करनी है तो तुम्हें दुनिया का सबसे खतरनाक शार्क बनना पड़ेगा।
ठीक है, तुम टेंशन मत लो, मैं दुनिया का सबसे खतरनाक शार्क बन के रहूंगा। तो काइजर, यहाँ पर बहुत सारे लोग लाइन में खड़े हैं उस शार्की से शादी करने के लिए, पर उस शार्की से सिर्फ मैं ही शादी करूंगा। पर उसके लिए हमें एक खतरनाक सी शार्क में अपग्रेड होना पड़ेगा। अभी मैं एक छोटी सी प्यारी सी बिना पावर वाली शार्क हूँ, पर मुझे एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक शार्क बनना पड़ेगा, तभी मेरी शादी हो पाएगी। तो चलो फटाफट से चलते हैं अपग्रेड होने एक खतरनाक सी शार्क में, फिर हमारी होगी शादी। तो गाइजर जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और comment में लिख दो शार्क की शादी। अगर आप comment में लिखोगे शार्क की शादी तो आपके घर पर भी इनविटेशन आने वाला है, आप भी मेरी शादी में आ सकते हो। पर उससे पहले हमें अपग्रेड होना पड़ेगा। तो चलो फटाफट से चलते हैं अपग्रेड होने। तो काइजर मुझे जल्दी से जल्दी एक खतरनाक शार्क बनना है, इसलिए हम जाने वाले हैं इस खतरनाक से ओपन जिम में।
रुक जा बच्चे, कहाँ जा रहा है?
अरे जिम में जा रहा हूँ और क्या जाऊंगा, साइड में साइड जाओ।
बच्चे मैं साइड नहीं होने वाला, ये जिम मेरा है और मैं इस जिम का जयकांत शिकरे हूँ।
अरे करेले जैसे दिखने वाला आदमी, हट जा, मैं तुझे मार दूंगा।
तुझे लगता है तू मुझे मार सकता है? तू मेरे सामने एक पित्ती है, पित्ती।
बात तो सही है, ये हल्क सही में बहुत ही ज्यादा बड़ा है। अरे अरे प्लीज मुझे जाने दो, मुझे अपग्रेड होना है।
इस जिम में जाने के लिए तुम्हें एक मेंबरशिप लेनी पड़ेगी।
क्या अब एक दिन जिम करने के लिए जिम की मेंबरशिप लेनी पड़ेगी? कितने की है मेंबरशिप?
ओनली वन मिलियन डॉलर।
क्या वन मिलियन?
हाँ, इससे तुम पूरा साल आ सकते हो।
अरे मुझे पूरा साल नहीं आना, मुझे सिर्फ एक ही दिन आना है, हट जाओ।
अच्छा मेरी बात सुनो, तुम अपग्रेड होना चाहते हो ना, मैं तुम्हें अपग्रेड करूंगा, पर ऐसे नहीं, उससे पहले तुम्हें मेरा एक काम करना पड़ेगा।
हाँ ठीक है, ठीक है, कर दो कर दो। क्या काम करना है जल्दी बताओ, मुझे जल्दी जल्दी अपग्रेड होना है।
तो मेरी बात सुनो, अगर तुम अपग्रेड होना चाहते हो एक खतरनाक से शार्क में, तो तुम्हें जाकर मेरे बच्चे को स्कूल से लाना पड़ेगा।
क्या स्कूल से लाना पड़ेगा? अरे मैं क्या तुम्हारा ड्राइवर हूँ जो कि मैं लेके आऊँ?
अच्छा ठीक है, तो फिर मैं तुम्हें जिम में नहीं आने दूंगा।
अरे ऐसा मत करो, ठीक है मैं तुम्हारे बच्चे को लेकर आता हूँ। बताओ कौन से स्कूल में पढ़ता है वो?
वो तो मुझे भी नहीं पता, जो लॉस सैंटोस का सबसे बड़ा स्कूल ना, वहां पर पढ़ता है।
अच्छा ठीक है मैं जाता हूँ। तो गाइस अभी हम इस हल्क की गाड़ी में जाने वाले हैं हल्क के बच्चे को लेने उसके स्कूल से। ये हल्क उस बच्चे का पापा है और इसको ये भी नहीं पता कि इसका स्कूल का नाम क्या है, पर कोई बात नहीं, मुझे पता है लॉस सैंटोस का सबसे बड़ा स्कूल कौन सा है। चलो फटाफट से चलते हैं, इसके बच्चे को लेकर आते हैं, तभी मुझे ये जिम के अंदर घुसने देगा। तो गाइस अगर आपको अपने स्कूल का नाम पता है तो फटाफट से comment करके बता दो। देखते हैं किस किस को अपना स्कूल का नाम पता है, जल्दी जल्दी comment करके बता देना। और अपन चलते हैं हल्क के बच्चे को लेने। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं उस बड़े से स्कूल में जहां पर हल्क का बच्चा पढ़ता है। हम उसको फटाफट से ढूंढते हैं। बेबी हल्क, बेबी हल्क कहां पर है तू? बेबी हल्क, यहाँ पर तो बहुत सारे बच्चे उनके पेरेंट्स हैं, पर बेबी हल्क कहीं दिखाई नहीं देना।
अरे अंकल अंकल क्या आप बेबी हल्क को ढूंढ रहे हो?
हाँ हाँ मैं बेबी हल्क को ढूंढ रहा हूँ, तुम्हें पता है कि वहां कहां पर है?
अरे हाँ अंकल पता है, वो ग्राउंड में खेल रहे हैं।
क्या ग्राउंड में खेल रहा है? अरे काइजर मुझे अभी भी पता चल चुका है बेबी हल्क अभी ग्राउंड में खेल रहा है। मैं उसको यहाँ पर इतनी देर से ढूंढ रहा हूँ और वो ग्राउंड में क्या कर रहा है? बेबी हल्क मैं आ रहा हूँ, एक बार ये बेबी हल्क मिल जाए मैं इसको इसके पापा के पास दे दूं, उसके बाद हम अपग्रेड होने वाले हैं। कहाँ है बेबी हल्क?
हा हा हा, आज तो भागने में बहुत ही ज्यादा मजा आ रहा है। भागो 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 भागो, मुझे कोई नहीं पकड़ सकता।
और काइजर मुझे अभी बेबी हल्क दिख चुका है। रुक जा बेबी हल्क, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा।
अरे एक सेकंड, ये कौन मेरे पीछे आ रहा है? ओ लगता है ये मेरे साथ पकड़म पकड़ाई खेलना चाहते हैं। अंकल आप मुझे नहीं पकड़ पाओगे।
अरे बेबी हल्क रुक जा, क्यों भागे जा रहा है? अरे रुक जा रुक जा रुक जा, मैं तुझे घर लेके जाने आया हूँ।
अंकल अंकल आप मुझे नहीं पकड़ सकते।
अरे मैं तेरे साथ कोई गेम नहीं खेल रहा हूँ, मैं तुझे घर लेके जाने आया हूँ। अरे ये पागलों की तरह भागे जा रहा है और ये इतना ज्यादा तेज कैसे भाग रहा है? रुक जा बेबी हल्क।
हा हा हा, अंकल आप मुझे कभी नहीं पकड़ पाओगे, मैं बहुत ही तेज हूँ। ये ये।
अरे कैसर ये बेबी हल्क तो पागल हो चुका है। अरे रुक जा, मैं तुझे देखो पापा के पास लेके जाऊंगा।
अंकल मुझे पागल मत बनाओ, आप मुझे नहीं पकड़ पाओगे, मैं ही जीतूंगा।
अरे मैं तेरे साथ कोई गेम नहीं खेल रहा, रुक जाओ मेरे पास आइडिया है। अच्छा ठीक है, अब जब तू नहीं आ रहा है तो मैं ये double cheese paneer burger with fries with Coca Cola खुद ही खा लेता हूँ।
अरे क्या double cheese burger? Uncle uncle दो ना दो ना।
अगर तुम्हें वो बर्गर चाहिए तुम्हें मेरे साथ चलना पड़ेगा, आ जाओ मेरे साथ बैठ जाओ।
अंकल अंकल दो दोगे क्या बर्गर?
दो क्या चार ले लेना, पर अभी मेरे साथ चलो। तो गाइस अभी बेबी हल्क यहाँ पर हमें मिल चुका है, इसको फटाफट से लेके चलते हैं इसके पापा के पास और फिर हम अपग्रेड होने वाले अपने सबसे पहले शार्क में। बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं वापस से उस जिम के पास।
अरे अंकल आपने तो बोला था बर्गर खिलाओगे, बर्गर कहाँ है मेरा?
अबे तेरे को बर्गर खाना है तो अपने पापा से मांग। हल्क देखो मैं तुम्हारा बेटा ले आया स्कूल से, अब फटाफट से मुझे इस जिम को यूज करने दो।
बहुत अच्छे, मैंने नहीं सोचा था तुम मेरे बेटे को यहाँ तक ला पाओगे, पर तुमने ला दिया।
हाँ तो अब जल्दी से मुझे जिम यूज करने दो, मुझे अपग्रेड होना है।
मेरी बात सुनो, अब तुम्हें जिम यूज करके अपग्रेड होने की जरूरत नहीं है। मैं तुम्हें डायरेक्ट अपग्रेड करने वाला हूँ, क्योंकि तुमने मेरा काम करा, इसलिए मैं तुम्हारा काम करता हूँ।
क्या सही में अब तुम मुझे ऐसे अपग्रेड कर दोगे?
हाँ, मैं तुम्हें ऐसे ही अपग्रेड करूंगा।
अरे ये तो बहुत ही खतरनाक है। तो गाइस सर अब ये हल्क हमें करने वाला है अपग्रेड, वो भी बिना जिम करे। अब मुझे जिम नहीं करना, डायरेक्ट हम अपग्रेड होने वाले क्योंकि हमने हल्क की मदद करी। चलो हल्क फटाफट से मुझे अपग्रेड कर दो।
अगर तुम्हें अपग्रेड होना है तो तुम्हें बोलना पड़ेगा इन पिन सेफ्टी पिन, ये है हल्क का जिम।
इन पिन सेफ्टी पिन, ये है हल्क का जिम। और गाइस आप देख सकते हो ये मेरे साथ क्या हो रहा है।
अरे अंकल आप तो अपग्रेड होने वाले हो।
आ, और ये क्या, तो गाइस आप देख सकते हो फाइनली मैं अपग्रेड हो चुका हूं एक खतरनाक से शार्क में। ये शार्क तो बहुत ही खतरनाक लग रहा है। और ये क्या, मैं तो बड़े बड़े जंप भी कर पा रहा हूं। पहले मैं छोटा सा प्यारा सा शार्क था, पर अब मैं एक खतरनाक शार्क बन चुका हूं। आप देख सकते हो। थैंक यू हल्क, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे अपग्रेड करने के लिए, मजा आ गया। तो गाइस अभी आप देख सकते हो सबसे पहला अपग्रेड हमें यहाँ पर मिल चुका है, ये खतरनाक सी शार्क। पर गाइस अभी भी अगर हमें शार्की से शादी करनी है तो हमें दुनिया का सबसे खतरनाक शार्क बनना है। अभी तो मैं सिर्फ एक ही बार अपग्रेड हुआ हूं, हम और भी ज्यादा अपग्रेड होके दुनिया का सबसे पावरफुल और खतरनाक शार्क बनके शार्की से शादी करेंगे। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं अपग्रेड होने। तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं है तो क्या कर रहे हो, जल्दी जल्दी लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और comment में लिख दो शार्क ओपी। अगर आप ये नहीं लिखोगे तो हम अपग्रेड नहीं हो पाएंगे, इसलिए आप सबको comment करना पड़ेगा शार्क ओपी। जल्दी जल्दी comment करो और हम चलते हैं अपग्रेड होने, क्योंकि हमें करनी है शादी।
तुम दोनों का स्वागत है एसगार्ड के चैलेंज में। इस चैलेंज में जो भी जीतेगा वो होने वाला है अपग्रेड। अब वो शार्क भी हो सकती है और लॉयन भी हो सकता है। ये है एक बॉलिंग चैलेंज। इस बॉल से तुम्हें सारी की सारी पिन्स को उड़ाना है। जितनी बार तुम उन पिन्स को उड़ाओगे उतनी बार तुम बर्गर खा सकते हो। इन तीन बर्गर में से एक UPGRADING वाला बर्गर है। अगर तुमने वो खा लिया तो तुम अपग्रेड हो जाओगे। तो चलो फिर चैलेंज को शुरू करते हैं। तो चलो फिर सबसे पहले इस लॉयन की बारी।
मेरी बारी आ चुकी है। मैं इस बॉल से सारे के सारे पिन उड़ा दूंगा। वन टू थ्री। और ये क्या, मैंने तो सारी की सारी पिन उड़ा दी।
बहुत बढ़िया लॉयन, तुमने अपनी पहली बारी में ही सारी पिन्स उड़ा दी। तुम इन तीनों में से कोई सा भी बर्गर खा सकते हो। अगर तुमने सही बर्गर खा लिया तो तुम डायरेक्ट अपग्रेड होने वाले हो।
अरे ये कैसे हो सकता है? इसने तो पहली बारी में सारी की सारी पिन्स उड़ा दी और ये तो ये बर्गर खाने वाला है।
मैं तो ये वाला बर्गर खाने वाला हूँ। अम नम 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 नम। अरे ये क्या, मैंने ये बर्गर खा लिया और मैं तो अपग्रेड नहीं हुआ।
इसका मतलब वो बर्गर अपग्रेड वाला नहीं था। अब शार्क की बारी।
तो काइजर अभी यहाँ पर मेरी बारी आ चुकी है। इस लॉयन ने एक बर्गर तो खा लिया, सिर्फ दो बर्गर बाकी है और उसमें से एक UPGRADING वाला बर्गर है। तो चलो फटाफट से इस बॉल को उठा लेते हैं और अभी हम फेंकने वाले हैं, सारी की सारी पिन्स गिराने वाले हैं। तो चलो फटाफट से इसको शूट करते हैं। तो गाइस अभी देखो अपने वीडियो को लाइक नहीं तो फटाफट से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि अभी हम इसको शूट करने वाले हैं। 3 2 1 बूम। और गाइस आप देख सकते हो सारे के सारे पिन्स यहाँ पर गिर रही है और ये गिर गई।
बहुत बढ़िया शार्क, तुमने भी सारी पिन्स गिरा दी। इन दोनों में से तुम भी एक बर्गर खा लो।
तो गाइस सारी पिन्स तो हमने गिरा दी, अब बारी बर्गर चूज करने की। इन दोनों में से कौन सा बर्गर UPGRADING वाला हो सकता है, हमें जल्दी से पता करना पड़ेगा। अक्कड़ बक्कड़ बम्बे पो अस्सी नब्बे पूरे सौ, सौ में से एक धागा चोरने के बाद राजा की बेटी चलो फटाफट से इस बर्गर को खाते हैं। अब नम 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 नम। अरे गाइस ये क्या, मैंने ये बर्गर तो खा लिया पर मैं अपग्रेड नहीं हुआ। इसका मतलब ये जो आखिरी बर्गर है वही UPGRADING बर्गर है।
अब सिर्फ एस गार्ड का आखिरी बर्गर बचा है और अब बारी है लॉयन की। अगर उसने सारी की सारी पिन्स को उड़ा दिया तो वो अपग्रेड हो जाएगा।
<laughs> तुम देखना, ये बर्गर तो मैं ही खा के रहूँगा, सारी की सारी पिन्स उड़ा दूँगा मैं।
ये आखिरी मौका है लॉयन, याद रखना।
1 2 3।
और गाइस आप देख सकते हो सारे के सारे पिन्स गिरती जा रही है और ये क्या, ये क्या, आखिरी पिन यहाँ पर बच गई और बाकी सारी की सारी पिन्स गिर चुकी है।
ये क्या, इस लॉयन ने सारी पिन्स उड़ाई, बस एक बच गई। अब बारी शार्क की। शार्क मेरी बात सुनो, अगर तुमने सारी की सारी पिन्स नहीं उड़ाई तो ये बर्गर मिल जाएगा इस लॉयन को।
तो गाइस अभी हमें आखिरी मौका मिलने वाला है इसको कंप्लीट करने का। हमें वो सारी की सारी पिन्स उड़ानी पड़ेगी तभी हम अपग्रेड हो पाएंगे, क्योंकि सिर्फ इसने एक पिन छोड़ी थी पर हम एक भी नहीं छोड़ने वाले। तो हम बिल्कुल तैयार हैं। अगर आप तैयार हो तो फटाफट से comment लिख दो वी आर रेडी और फटाफट से शूट करते हैं। 3 2 1 शूट। और गाइस आप देख सकते हो सारे की सारी पिन्स गिर रही है,
सारे के सारे पिन्स गिर गई।
मैंने तो सारे के सारे पिन्स गिरा दी, मतलब ये आखिरी बर्गर मुझे मिलेगा। लेट्स गो, फटाफट से इसको खाते हैं और देखते हैं हम अब कौन सी शार्क बनने वाले हैं। अम नम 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 नम। और गाइस आप देख सकते हो फाइनली मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ अच्छा वाला UPGRADING बर्गर खाकर एक खतरनाक सी शार्क में, और मैं कितना ज्यादा तेज भी भाग पा रहा हूँ। मैं तो सही में बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो चुका हूँ। थैंक यू थॉर मुझे अपग्रेड करने के लिए। तो गाइस अभी आप देख सकते हो मैं एक और खतरनाक सी शार्क में अपग्रेड हो चुका हूँ। हम धीरे धीरे क्लोज पहुंचते जा रहे हैं शार्की से शादी करने के लिए। पर आपको याद है उसने बोला था उसको दुनिया की सबसे खतरनाक शार्क चाहिए, और मुझे नहीं लगता ये दुनिया की सबसे खतरनाक शार्क है। अगर हमें दुनिया की सबसे खतरनाक शार्क बनना है तो और भी ज्यादा अपग्रेड होना पड़ेगा। तो चलो फटाफट से चलते हैं, अपग्रेड होते हैं ताकि हम अपनी शादी कर पाए। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं अपने घर पर इस खतरनाक से ड्राइंग मैजिक बोर्ड को यूज करने के लिए, क्योंकि गाइस मुझे जल्दी से जल्दी शार्की से शादी करनी है तो मुझे एक खतरनाक सा शार्क बनना पड़ेगा। तो इसलिए हम यूज करने वाले हैं अपना खतरनाक सा ड्राइंग मैजिक बोर्ड। चलो फटाफट से ड्रॉ करते हैं और एक खतरनाक सी शार्क बनाते हैं। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं ड्राइंग मैजिक बोर्ड पर, और इस पर हम एक खतरनाक सी शार्क बनाने वाले हैं जो कि बहुत ही ज्यादा पावरफुल और खतरनाक होने वाली है। तो शुरुआत करने वाले हैं हम उसके खतरनाक से फेस से। तो फटाफट से इसका फेस अभी हम बनाने वाले हैं। यहाँ पर ये शार्क बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाली है। तो ऊपर का फेस तो बन गया, अब बाकी की बॉडी बनाई जाए। हम बनाएंगे इसके बड़े बड़े डोले शोले वाले हाथ ताकि ये शार्क लगे और भी ज्यादा पावरफुल। और इसका फटाफट से हाथ यहाँ पर हम कंप्लीट करने वाले वन टू थ्री, और सेम हाथ यहाँ पर भी बनाते हैं। यहाँ पर लेके जाएंगे वन टू थ्री, डोले शोले यहाँ पर भी बनने वाले खतरनाक खतरनाक। और ये भी यहाँ पर बन गया। अब फटाफट से यहाँ पर भी इसको अंगुलियां दे देते हैं और ये डन। अब इसका फटाफट से बाकी की बॉडी बनाई जाए। ये बहुत ही ज्यादा पतला है तो इसलिए यहाँ पर करेंगे और शार्क की जैसे यहाँ पर इसको बढ़िया सा ये पंख दे दे, इसको एक जल मछली की तरह हम यहाँ पर देने वाले हैं। फटाफट से ऐसे कर देते हैं डन। और यहाँ पर भी थोड़े बहुत इसके वो, और यहाँ पर भी बाकी के इसके फिन्स लग जाएंगे जो कि शार्क के होते हैं। तो यहाँ पर ये भी डन हो चुका है। मुझे तो ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगने लग चुका है। देखते हैं जब ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो ये कैसा लगने वाला है। फटाफट से यहाँ पर पूरा कंप्लीट कर देंगे इसको, यहाँ से ऐसे लेकर जाएंगे ऐसे ऐसे, और ये डन। फटाफट से इसके एब्स बना देते, थोड़े एब्स भी जरूरी है तभी तो हम ज्यादा पावरफुल बनने वाले हैं। यहाँ पर इसका एब्स भी बन चुके हैं। अब फटाफट से इसका बाकी का फेस को भी कंप्लीट कर देते हैं। यहाँ पर हम बनाएंगे इसकी आंख, ये बन गई इसकी पहली आंख, यहाँ पर बनेगी इसकी दूसरी आंख, और ये बन गया बड़ा सा मुंह, और ये डन। अब इसके अंदर हम खतरनाक खतरनाक दांत भी बनाने वाले हैं, तो ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगने वाला है। ये बहुत सारे दांत भी हमने इसको दे दिए ताकि ये लगे और भी ज्यादा पावरफुल। और अब हम इसको एक खतरनाक सा वेपन भी देने वाले हैं, तो फटाफट से इसको एक खतरनाक सा वेपन देते हैं। इस वेपन को यहाँ पर बनाएंगे ताकि इस वेपन को यहाँ पर बना देता हूं, फिर इसको हम हाथ में देने वाले हैं। ये वेपन फटाफट से यहाँ पर बना देते हैं। तो गाइस जब ये वेपन बन जाएगा तब हमारा शार्क सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगने वाला है। पर उससे पहले हमें इस वेपन को पूरा कंप्लीट करना पड़ेगा, तो फटाफट से इसको कंप्लीट कर देते हैं। यहाँ पर ऐसे लेके जाएंगे ये बूम, और ये वेपन बस यहाँ पर पूरा कंप्लीट होने वाला है। और ये कोई मामूली वेपन नहीं होने वाला, ये बहुत ही ज्यादा पावरफुल वेपन होने वाला है। इस वेपन से ये बहुत सारी चीजें कर पाएगा। लेट्स गो, ये भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। फटाफट से इसको पूरा कंप्लीट कर देते हैं यहाँ पर। और अब हम इसके अंदर कलर करने वाले हैं। सबसे पहले वेपन के अंदर कलर करेंगे। ये पूरा का पूरा ब्राउन होने वाला है, यहाँ पर ब्राउन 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 और गोल्डन लेके इसके यहाँ पर कर देंगे। वेपन में कलर कंप्लीट हो चुका है। फटाफट से लेंगे लाइट ब्लू कलर और इसकी पूरी बॉडी भी हमने यहाँ पर कर दिया। अब डार्क कलर लेके थोड़ा सा इसको यहाँ पर करने वाले हैं डार्क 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 डार्क, और यहाँ पर लाइट ब्लू लेके इधर भी कर देंगे। अब फटाफट से इसकी आंखों में भी कलर कर दिया जाए और उसके दांतों में भी फटाफट से लाल कलर कर देते हैं ताकि ये शार्क लगे बहुत ही ज्यादा खतरनाक। और गाइस आप देख सकते हो सारा का सारा कलर कंप्लीट हो चुका है। फटाफट से इसको रियल लाइफ में लाते हैं। हमारी ड्राइंग हो चुकी है यहाँ पर कंप्लीट और ये पेंटिंग बनाई है दुनिया के सबसे खतरनाक पेंटर ने। और गाइस फाइनली आप देख सकते हो हमारी ड्राइंग यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। और ये शार्क तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। हमने जो इसका वेपन बनाया था उसका यूज करके हम यहाँ पर उड़ भी सकते हैं। ये सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक शार्क हमने यहाँ पर बना दी है। ऐसी शार्क आज तक किसी ने कभी नहीं देखी। ये तो सही में बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, पर क्या ये दुनिया की सबसे ज्यादा पावरफुल और स्ट्रॉन्गेस्ट शार्क है? मुझे नहीं लगता। इसलिए हम जब तक नहीं रुकने वाले जब तक हम दुनिया के सबसे पावरफुल और स्ट्रॉन्गेस्ट शार्क नहीं बन जाते। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं अपन अपग्रेड होने। मुझे लगता है ये आखिरी अपग्रेड हमारा होने वाला है। फिर हम बन जाएंगे दुनिया के सबसे खतरनाक पावरफुल शार्क। फिर हमारी शादी भी तो होने वाली है। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं फाइनल अपग्रेड के लिए। तो गाइस सर अभी हम आ चुके हैं अपने फाइनल चैलेंज में।
ओए, क्या तुम तैयार हो इस चैलेंज को कंप्लीट करने के लिए?
हाँ, मैं बिल्कुल तैयार हूँ।
तो चलो मैं बताता हूँ तुमको चैलेंज में करना क्या है। यहाँ से अपनी बाइक लेकर जाना है, इन सारे ऑब्स्टेकल को क्रॉस करते करते याद रखना ये बहुत ही ज्यादा मुश्किल होने वाला है। एक बार भी नीचे गिरे तो सीधा हो जाओगे डिस्क्वालीफाई। सारे ऑब्स्टेकल को क्रॉस करते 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 जाना है, सारे बर्गरों से बिना टकराते टकराते जाकर इस सारे रोड पर जाना है। और, और याद रखना अगर तुमने ये चैलेंज किया तो तुम बन जाओगे दुनिया की सबसे खतरनाक शार्क। पर ये इतना इजी नहीं होने वाला, ये चैलेंज बहुत ही ज्यादा मुश्किल है।
और फिर आखिर में तुम्हें बोर्ड्स लेकर जाना है सीधा फिनिशिंग लाइन पर। तो गाइस सर ये चैलेंज सही में बहुत ही ज्यादा बड़ा और बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, पर हमें इसको कैसे भी करके कंप्लीट करना है। तो फटाफट से अपनी बाइक पर बैठ जाते हैं और निकल लेते हैं। सबसे पहले इस बॉल को हम नीचे गिराएंगे, बस कहीं मैं ही ना गिर जाऊं। गिर जा बॉल, गिर जा बॉल, चलती चलती गिर जा। बॉल तो यहाँ से जा चुकी है। अब हमें यहाँ पे जाना है फैन से बचते बचाते इस बॉलिंग वाली पिन से भी यहाँ से बच चुके हैं। इधर फटाफट से लैंडिंग करते हैं। ये बहुत ही ज्यादा मुश्किल होने वाला है, पर नामुमकिन नहीं। तो गाइस सर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो और comment में लिख दो गुड लक शार्क। अगर आप गुड लक शार्क नहीं लिखोगे तो कभी भी मैं यहां से गिर सकता हूं। अगर आप चाहते हो मैं ये चैलेंज कंप्लीट करूं तो आपको गुड लक शार्क comment करना ही होगा। तो जल्दी जल्दी यहां पर गुड लक शार्क comment कर दो। और यहां पर मैं गिरते गिरते बच गया, वरना बर्गर सीधा मुझे गिरा देता। और ये क्या, इस फैन ने मुझे हवा में उड़ा दिया, पर यहां पर हम वापस से बच चुके हैं। चलो यार फटाफट से चलते हैं। इस पूरे चैलेंज को हमें कैसे भी करके जल्दी से जल्दी कंप्लीट करना है ताकि हम दुनिया की सबसे खतरनाक शार्क बन के शादी कर पाए। तो इसीलिए आप सभी को comment करने के लिए बोल रहा हूं गुड लक शार्क, जल्दी जल्दी comment कर दो अगर अभी तक नहीं किया है तो। बच गया बच गया, मुझे लगा मैं नीचे गिर जाऊंगा, पर आप सभी गुड लक शार्क comment कर रहे हो इसलिए मैं गिर नहीं रहा हूं। और गाइस सर यहाँ पे टाइम आ चुका है गाड़ी चेंज करने का। बाइक से हम जाने वाले हैं कार्स में और बाकी के चैलेंज को कार में कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं अपनी इस खतरनाक सी कार में और इस पूरे चैलेंज को कंप्लीट करते हैं। चलो यार फटाफट से ये सारे के सारे ऑब्स्टेकल्स को डॉज करते करते यहां से जाएंगे, अपनी गाड़ी कुदाएंगे। तो गाइस आपको क्या लगता है क्या ये मैं कम चैलेंज कंप्लीट कर पाऊंगा? तो फटाफट से comment करके बता दो। अगर आप तो फटाफट से comment करके बता दो आपको क्या लगता है। अभी हम फुल स्पीड में जाते जा रहे इस चैलेंज को कंप्लीट करने के लिए और सामने ये खतरनाक से ऑब्स्टेकल्स और अभी सामने ये खतरनाक से ऑब्स्टेकल्स भी आने वाले हैं। ये बहुत ही ज्यादा मुश्किल होने वाले हैं। मैं कभी भी पानी में गिर सकता हूं, पर मुझे पानी में नहीं गिरना अगर मुझे दुनिया की सबसे खतरनाक शार्क बनना है तो। तो चलो फटाफट से यहां से चलेंगे सारे बर्गर्स को उड़ाते उड़ाते। और आप देख सकते हो ये बढ़िया सा जंप हमने यहाँ पर कर लिया है। हमें यहाँ से नीचे नहीं गिरना, अगर मैं नीचे गिरा तो सीधा पानी में जाने वाला हूं। और ये ग्रीन कलर की गाड़ी में ग्रीन ग्रीन प्लेटफॉर्म पर हम आ चुके हैं और ये ऑरेंज पर भी लैंडिंग हो चुकी है। तो गाइस सर आपका सबसे फेवरेट कलर कौन सा है फटाफट से मुझे comment करके बता दो। और यहाँ पर हम ये भी निकल चुके हैं, फटाफट से इस व्हाइट वाले प्लेटफॉर्म पर भी लैंड कर रहे थे। अब मैं रिवर्स में अपनी गाड़ी उतारने वाला हूं और ये बहुत ही ज्यादा बढ़िया जंप। और अब हम जाने वाले हैं इस ब्लू वाले पे और ये भी बढ़िया सी लैंडिंग यहां पर कर ली है। सामने आखिरी रेड वाला बचा है, इस पर भी यहां पर आ चुके हैं। अब बारी हमें बोर्ड चेंज करने की। तो गाइस लगभग हमने ये चैलेंज कंप्लीट कर लिया है, बस ये आखिरी बस ये आखिरी कोर्स बाकी रह गए। फटाफट से अपनी बोर्ड्स लेते हैं और चलते हैं इस चैलेंज को फिनिश करते हैं। तो गाइस अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो क्या कर रहे हो, जल्दी जल्दी लाइक और सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि ये चैलेंज फिनिश होते ही जैसे ही हम फिनिशिंग लाइन पर पहुंचेंगे हम लोग अपग्रेड होने वाले हैं। तो चलो चलो फटाफट से चलते हैं, हमें अपग्रेड होना है जल्दी से जल्दी। चलो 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 चलो, सामने फिनिशिंग लाइन मुझे दिखने लग चुकी है। और गाइस हम पहुँचने वाले फिनिशिंग लाइन पर। थ्री टू वन। और गाइस आप देख सकते हो फाइनली हम लोग अपग्रेड हो चुके हैं दुनिया की सबसे खतरनाक शार्क में। ये सही में बहुत ही ज्यादा पावरफुल शार्क हमें यहाँ पर मिल चुकी है। आपने जैसा कि देखा था, हमने एक बहुत ही ज्यादा छोटी मोटी मामूली शार्क से शुरू किया था, पर अब हम दुनिया की सबसे पावरफुल शार्क बन चुके हैं। आ, मैं तो सही में बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो चुका हूं। देखते हैं क्या शार्की अब हमसे शादी करेगी। मुझे लगता है अब तो कर ही लेगी, क्योंकि हम दुनिया के सबसे पावरफुल शार्क बन चुके हैं। तो चलो यार फटाफट से चलते हैं शादी करने। तो गाइस यार फाइनली आप देख सकते हो हम दुनिया की सबसे खतरनाक शार्क बनकर आ चुके हैं शादी के मंडप पर। यहाँ पर हो रही है हमारी खतरनाक सी शादी। मैं आ गया दुनिया का सबसे खतरनाक शार्क।
मैंने कभी नहीं सोचा था मैं दुनिया के सबसे खतरनाक शार्क को देख पाऊंगी, पर मेरी तो शादी होने वाली है। वाह!
तो चलो यार सारे के सारे लोग तैयार हैं, मैं भी बिल्कुल तैयार हूँ।
मित्रों मित्रों, हाँ मित्रों, आज हम सब मिल, मित्रों आज सब हम, मित्रों आज सब हम साथ में इकट्ठा हुए हैं शार्की और इस शार्क की शादी के लिए। आज है इन दोनों की शादी। तुम तो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल, शार्की क्या तुम शार्क से शादी करना चाहते हो?
हाँ, मैं शादी करना चाहती हूँ।
शार्क क्या तुम शार्की से शादी करना चाहते हो?
हाँ, मैं शादी करना चाहता हूँ।
बधाई हो तुम्हारी शादी, बधाई हो तुम्हारी शादी हो गई। मैं जा रहा हूँ, बाय बाय।
और गाइस यार फाइनली जो वीडियो के स्टार्टिंग में हमारा गोल था वो कंप्लीट हो चुका है। शार्की से हमारी शादी हो चुकी है। अरे गाइस जी थोड़ा सा साइड हो जाइए। फाइनली हमारी शादी यहाँ पर हो चुकी है। तो गाइस यार आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। पता नहीं इसलिए वीडियो फटाफट से comment करके बता दो। और गाइस यार इस हमारे डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन में वापस आके ज्वाइन फॉलो करना, वहां बैठ के मस्त मस्त बातें करेंगे। और गाइस यार मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।